ओम शान्ति आज 26 अप्रेल 2023 की बाबा की साकार मुरली हैं। बाब की दिल में कौनसे शुभ आश सदा रहती हैं। इसी बात में बाब अपने बच्चों को आप समान बनाना चाहते हैं। बाबा कहतें मीठे बच्चे जांच कोरो। मेरे अंदर सदा शुद्ध संकल पर रहते हैं। विकल्पतों नहीं आते हैं। घीत हैं मुखडा देखले प्रानी। ओम शांती। भगवानु वाच यह किसने कहा। मुखडा देखले प्रानी। प्रानी कहा शाता हैं जीव आत्मा को। जीव आत्मा बच्चे हैं ना बाब के। जानते हैं हम आत्मा हैं। इस समय हमारी आत्मा का बाब परंपिता पर्मात्मा है। जीव जो शरी रहें उनका बाब भी अप्रजा पिता ब्रह्मा है। हम बाब दादा की ओलाद हैं। बाब बेट जीव आत्मा उनको समझाते हैं। हे बच्चे अपनी दिल दर्पन में जान्च करो। कि कितना परसेंट हम पुन्य आत्मा बने हैं, कितना हम पुन्य करते हैं, मनुष्य तो इन बातों को नहीं समझते, कि दान पुन्य अविनाशी ज्ञान ब्रत्नों का करना है, यह भी अभी बुद्धी में आया है, कि हमारा बाप, टीचर, गुरु, सब कुछ वह एक बेहद का बाप है, देह अभिमान तूट पड़ता है, उस बेहद के बाप को हमने आधा कल्प याद किया है, याद करना भक्ती मार्ग से शुरू होता है, भक्त भगवान को याद करते हैं, समझते भी हैं, भगवान एक है, हम आत्मां का बाप, वह निराकार है, साकार बाप तो जान पुन्य आत्ма एह, सभी सचखंड में रहने वाली, तुम जानते हो, जितना बाप के साथ, हम सच्चे रहेंगे, उतना बाप के सचखंड में, हम को उंच पद मिलेगा, इसके लिए रेस हैं, उस पढ़ाई से भी कोई बैरिस्टर बनता, कोई इंजनियर बनता, कोई पक्का, कोई कच्चा, कोई की आमदनी लाख रुपया, तो कोई की पांच सो रुपया भी मुश्किल पढ़ाई पर मदार ठेराना, अब तुम बच्चे अविनाशी ज्यान रतनों से बंडारा भरते हों, जो की काम आना है, धारना कर पुन्य आत्मा बनना है, औरों को भी दान दे, पुन्य आत्मा बनाना है, दिल से पूछना है, हम कितना धारन कर और पुन्य करते हैं, अगर पुन्य नहीं करते, तो जरूर पाप अत्मा ही रहे शाते, तो अपना मुखडा देखना है, पीछाडी में बेटने वाले को तो मास्टर भी जानता है, बाप भी जानता है, रजिस्टर से पता लग शाता है, अब वह तो हुई स्थूल बाते, यह है गुप्त, मम्मा ब अबा धारना कराते रहते हैं, अविनाशी ज्यान रतनों को धारन करो, और कराओ, खुद ही पुन्य आत्मा नहीं बनेंगे, तो ओरों को केसे बनाएंगे, यह कोई दुनियावी बाते नहीं, यहा तो है इश्वरीय बातें, जितना जो सहुकार होता है, उतना उनको खुश का पारा चड़ता है, धन तो मनुशों के पास बहुत है न, अखबार में भी डालते हैं, इस समय फलाना सबसे सहुकार है, नंबर वार तो होते ही है न, यहा तो विनाशी धन की बात नहीं, यहा है अविनाशी ज्यान रतनों की कमाई करना और कराना, इसमें पूछने की बा नहीं रहती, पूछ कर दान नहीं किया शाता, करके दिखाना है, बाप कहते ही, दिल दरपन में देखो, हम कितने पुन्य आत्मा बने हैं, हम सब नंबर वन पाप आत्मा थे, पुन्य आत्मा भी नंबर वन थे, अब फिर ज्यान का तीसरा नेत्र मिला है, पुन्य आत्मा ब इखटा करते हैं, उतना सहवकार बनते हैं, उस विनाशी धन से हम बेगर बनते हैं, और इस अविनाशी धन से हम सहवकार बनते हैं, मट्टा सट्टा याने अदली बदली करते हैं, तन, मन, धन, सब कुछ हम बाबा को दे देते हैं, बाबा फिर हमको ज्ञान रत्न देते हैं, जिससे हमको तन, मन, धन सब कुछ नया मिलता है वहा माया होती नहीं जो कोई का मन भढ़के यहाँ तो मन माया के वश है मन सबसे शास्ती हैरान करने वाला है योग नहीं है तो मन शैतान बन जाता है देखना है हम बाबा से कितना धन लेकर और फिर दान करते है मम्मा बाबा भी तो तुम्हारे जैसे मनुष्य ही हैं कान से सुनते हैं निराकार बाबा इन ओर्गन से बोलते हैं निराकार आत्माउं को अपना अपना शरीर हैं यह है पुराना कलियोगी शरीर जो दुख देता रहता हैं बच्चे जानते हैं, बाप आकर हमको सदा सुखी बनाते हैं बाप मिला हैं, तो अंदर खुशी से तालिया बच्चती रहती हैं तब बाहर में भी बच्चती हैं पहले संकल्प की ताली अंदर बच्चती हैं, फिर बाहर बच्चती हैं पहले अंदर आएगा कि यह करें फिर कर्मेंद्रियों से कर लेते हैं तो जांच करनी चाहिए कि हमारे अंदर शुद्ध संकल्प आते हैं वा विकल्प आते हैं संकल्प शुद्ध खयाल को विकल्प अशुद्ध खयाल को कहा जाता हैं बेहद के बाप को कोई विकल्प थोड़े ही आएगा वह तो है ही सुखदाता तुम्हारे पास विकल्प आएंगे किसको दुख देने के वा विकर्म करने के मैं तो तुमको हुब हुब आप समान बना तो चांळे जानी आता हुँ, यहो तो जानते हो, बाप हमेशा बच्चों को आप समण बनाते हैं, बच्चों को जनम कोई दुख के लिए थोड़े ही देते हैं, दुख तो कर्मों अनुसार मिलता हैं, मा बाप की आशा रहिती हैं, कि बच्चों को बहुत सुखी रखें, पर परन्तु माया की प्रविष्टा ही लोकिक बाप समशते हैं बच्चों को शादी कराएं बहुत सुखदेते हैं परन्तु पारलोकिक बाप कहते हैं शादी किया माना बरबादी किया हम तुमको ऐसा गुलगुल बनाते हैं जो स्वर्ग में तुम शादी करेंगे तो पट्रानी पट राजा बनेंगे जूलों में जूलेंगे लोकी कबाप और पारलोकी कबाप की बुद्धी में देखो कितना फर्क है इस समय माया के संसकार मनुष्यों में बड़े कड़े हैं जैसे अजामिल हैं मैं तो शहता हूँ बच्चों को इतना सुखी बनाओ जो एकदम जूलों में जूलें बेहद के बाप के दिल अंदर बच्चों के सुख लियें कितनी फर्स्ट क्लास आशा रहती हैं बच्चों को मा बाप पैदा करते हैं तो मा बाप को ही फिर सुखी ब बेहद का बाप भी चाते हैं बच्चे सुखी बने परन्तु लोकिक और पारलोकिक बाप की बुद्धी में बहुत फर्क हैं। तुम्हारा सब कुछ हूँ। माया तुमको हर बात में दुख दिलाएगी। मैं तुमको सुख का साकर बनाता हूँ। मैं खुद राज्याई का सुख नहीं भोगूँगा। परन्तु कहेंगे तो सही न सुख का साकर, शांती का साकर। तब तो सुखी बनाता हूँ। कितना अच्छी रिती समझाते हैं, और कोई समझा न सकें, भारत में ही गाते हैं, त्वमेव माताच्छ पिता त्वमेव, यह महिमा कहा से आई, जो गाते रहते हैं, बाप कहते हैं, मुझ एक द्वारा, तुमको सब सुख मिलते हैं, इसलिए तुमको कहते हैं, और संग तोड देह सहित, जो भी तुम्हारे संबंदी आदी हैं, सबको भूलो, अपने को देही अभिमानी समझो, बाप कितना गुलगुल बनाते हैं, कहिते हैं, मेरा ही सुनो, मेरे साथ योग लगाओ, जैसे मैं ज्यान का सागर हूं, सारी रचना को जानता हूं, ऐसे तुम्हारी बुद्धी में भी यह स्रिष्टी का चक्र फिरता है, मात पिता कब बच्चों को दुख नहीं देते, दुख के लिए रचना नहीं रचते, अब बाप कहते हैं, बीती सो बीते, ड्रामा अनुसार अब गुलगुल पवित्र बनो, वहा तो विकारों की बात नहीं होते, महाराजा महारानी बनते हैं, सारी दुनिया कहती हैं, सत्युक, हेविन, वाइस लेस वर्ल्ड हैं, वहा के देवी देवताओं को सब पूछते हैं, जोकी पवित्र थें, सर्वगुन संपन्न थें, सोला कला से, फिर कलाहिन बनना ही हैं, चंद्रमा भी, सुर्णादी में देखो, क्या हो जाता हैं, जिसको अम वस्या कहते हैं, यह भी ऐसे ही हैं, मनुशों में कौई गुन नहीं रहे, सोला कला तो क्या? एक कला भी नहीं रही हैं, एक कलाभी न रहने से इसको घोर अंधियारा कहा जाता है फिर कलाए आते आते सोला कला बन जाएंगे अभी तुम कलाहिन काले बन पड़े हो ब्रम्हा की अंधियारी रात कही जाती है ब्रम्हा को प्रजा पिता कहा जाता है तुम कहलाते हो ब्रह्मा कुमार कुमारी पहले बीके की अंधियारी रात थी अब सोजरे में आये ही फिर सोला कला बनते ही जो सोला कला सुर्यवैशी थे उनकी कलाए कम होती गए अब फिर सब कलाए धारन कर रहे ही ऐसा धारन करते ही जो सद्युग में सोला कला संपुर्न बनते ही जोएसे राजा रानी, सोला कला संपुर्न, वैसे ही लखी स्टार्स, यथा राजा रानी तथा प्रजा, नंबर वार्तो होते ही हैं, अभी तो राजाये रंख बन गए हैं, रंख से ही फिर राजा बनेंगे, अब बाप कहते ही, इन सब को भूल और शरीरी बन चाओ, अपने को देही समझ, मित्र संबंधी आदी सब को भूलो, अब तुम सब कुछ बली चड़ते हो, हम तुमको अविनाशी ग्यान रत्न देते हैं, एक एक रत्न की वैल्यू कोई कर नहीं सकते, बाबा रूप बसंत की कहानी सुनाते हैं, जिनके मुख से रत्न निकलते थे, बाकी तो सब भक्ती मार्ग के शास्र बना दिये हैं, सद्गती करने वाला एक ही बाप हैं, जो ग्यान से तुम्हारी सद्गती करते हैं, इसको ग्यान अम्रित भी कहा शाता हैं, मान सरोवर कहते हैं, अम्रित भी कहते हैं, वहाँ पानी पिलाते हैं, ब्राम्वन लोग वास्तव में यह ज्ञान तो नौलेज हैं, बाप कहते हैं, लाडले बच्चे, तुम देही अभिमानी बनो, माया छोड़ेगी नहीं, तुम देही अभिमानी बनने की कोशिश करेंगे, तो माया फिर देह अभिमानी बनाती रहेगी, यह लडाई नमबर वन है, माया देह अभिमानी बनाए, एक अदम खड़े में डाल देती हैं, देरी नहीं करती, तो अपनी बुद्धी से काम लेना चाहिए, बाबा तो कहेंगे, अच्छी रिती पढ़ो, तो टीचर का भी नाम बाला होगा, बाप है इजाफा देने वाला, अच्छी रिती पढ़ने व पद भी उंच पाना हैं, तो पहले पहले अपने दर्पन में देखो, हमारा बाप के साथ लव हैं, कितना में देही अभिमानी हों, कितना में राध देन पुर्शार्थ करता हूं, देह अभिमान आने से यात्रा में खड़े हो जाते हैं, बाप को यात करना भूल जाता हैं, तो और ही दो कदम पीछे हड़ जाते हैं एक तरफ फाइदा होता है तो दूसरे तरफ नुकसान भी हो जाता है देही अभिमाने बनते तो खाता भरता जाता है माया कहा न कहा घाटा डाल देती हैं रेस्पोंसिबल बच्चे अपने खाते का विचार रखते हैं नहीं तो कोई देवाला मारते हैं यह व्यापार ही ऐसा है जो जमा भी होता तो ना भी होता माया भुला देती हैं न तो देखना है कितना बाप को याद करते हैं और कितना ओरों को आप समान बनाते हैं व्यापारी तो सब हिसाब रखते हैं, नहीं तो व्यापारी नहीं अनाड़ी हैं, कोई तो बहुतों को सुख देते हैं, बच्छे बाबा को लिखते भी हैं, कि फलाने ने एसा तीर मारा, जो में पाप आत्मा से पुन्य आत्मा बन गया, उन पर बलिहार जाते हैं, साथ में शरीर निर्वाह अर्थ कर्म भी करना है, ग्रोहस्त विवहर में रहतें, बाप से व्यापार भी करना है, योग बल से पापों को भस्म करना है, औरों को पुन्य आत्मा बनाना है, यह है सारा बुद्धी का काम, बुद्धी सालिम तब बनती है, जब बाप को याद करते हैं, नहीं तो देह अभीमान में मित्र संभन्दी याद आएंगे, माया छोड़ते नहीं है, शुबाबा की मत चलते चलते, शुरीमत को भी लात मार देते हैं, फिर पद ब्रश्ट बन जाते हैं, अन्तमी बहुत पच्चताएंगे, त्राही त्राही करेंगे, अच्छे अच्छे बच्चे तो सबकी दिल पर चड़ते हैं, नाम भी बाला करते हैं, पांडव सेना में कौन-कौन महारती हैं, और कौन-कौन उस सेना में महारती हैं, तुम दोनों सेनाओं को जानते हो ना, यह सभी समझने की बाते हैं, कोई विरले ही, शुरीमत पर चलते हैं, शुरीमत पर न चलने के कारण, बाप का नाम बदनाम करते हैं, अर्थात लात मारते रहते हैं, यह हैं सत का संग, एक तो डो को आप समान बनाए श्वर्ग का मालिक बनाते हैं, माया इतना पाप अतमा बना देती हैं, जो बाप को भी फार्कती दे देते हैं, बक्ती मार्ग में सब सजनिया हैं, फिर बाप के रूप में अभी तुम बच्चे बने हो, फिर सजनी भी हो तो सजनी को साजन की कितनी याद रहनी चाहिए अच्छा मीथे मीथे सिखिलते बच्चों प्रती मात पिता बाब ददा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रहनी बच्चों को नमस्ते हम रहनी बच्चों की सिखिलते रहनी मात पिता बाब ददा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते बाबा नमस्ते भारना के लिए मुखे सार पहली पॉइंट ही रूप बसंत बन मुख से घ्यान रत्न निकालने ही योग से अपनी बुद्धी को सालिम बनाना है दूसरी पॉइंट है बाप समान सबको सुख दे सुख दाता बनना है कभी भी दुख देने का बूरा संकल्प वा विकल्प नहीं उठाना है आज का वरदान है मन को स्रिष्ठ पोजिशन में स्तित कर पोज बदलने के खेल को समाप्त करने वाले सहज योगी भव विशलेशन है ज्यसे मन की पोजिशन होती है वह चहरे के पोज से दिखाई देती है कई बच्चे कभी कभी बोज उठा कर मोटे बन जाते हैं कभी बहुत सोचने के संसकार के कारण अंदर से भी लंबे हो जाते हैं और कभी दिल शिकस्त होने के कारण अपने को बहुत छोटा देखते हैं तो अपने ऐसे पोज साक्षी होकर देखो और मन के स्रिष्ठ पोजिशन में स्तीत हो ऐसे भिन्न भिन्न पोज परिवर्तन करो तब कहेंगे सहज योगी आज का स्लोगन है खुशियों के खान की अधिकारी आत्म सदा खुशी में रहती और खुशी बांटती हैं अच्छा ओम शान्ति